हेलो स्टूडेंट, मैं Naresh Kumar math by Naresh ji sir classes में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से हम m.sc प्रीवियस जिसके अंदर हमारे पास पेपर फोर्थ चल रहा है डीजी एंड टीए यानी differential geometry and tensor analysis. आज इसके अंदर हमारे पास यूनिट फोर्थ में लेक्चर नंबर फाइव है और इस पेपर में हमारे पास बुक कौन सा रहने वाला है, टीए का बुक है Tensor Analysis, जैसा आप इस वक्त स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो देखो आज हमारे पास इस लेक्चर नंबर फाइव के अंदर एक थ्योरम नंबर वन है, ठीक है। तो आज हमारे पास Tensor Analysis की हम पहले ही पहली थ्योरम्स को प्रूफ करने जा रहे हैं। और थ्योरम हमारे पास क्या कहती है भाई कि the law of transformation for a contravariant vector is transitive, ठीक है। तो सबसे पहले हेडिंग लगाइए थ्योरम नंबर वन। अगर आप बुक्स में मैच कर रहे हैं तो ये जेपीएच की बुक में पेज एट के ऊपर है, ये हमारे पास जेपीएच की बुक में पेज एट के ऊपर है, ठीक है। तो थ्योरम को लिखिए कि the law of transformation for a contravariant vector is transitive, ठीक है। अब ये ट्रांजिटिव वर्ड है, वैसे तो ये आपका सीखा हुआ है, बट कुछ बैकग्राउंड अगर हिंदी मीडियम है तब आपके दिक्कत आ सकती है। इलेवेंथ क्लास में आपने सीखा होगा कि तीन वर्ड आया करते थे, रिफ्लेक्सिव, तीन वर्ड आते थे हमारे पास, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, ठीक है। मतलब वो समतुल्य, सममित और संक्रामक, समतुल्य, सममित और संक्रामक, या फिर आता था रिफ्लेक्सिव, एंटीसिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, जिसको आप तो पार्शियल ऑर्डर रिलेशंस बोला करते थे, पार्शियल ऑर्डर नहीं आंशिक क्रम संबंध बोला करते थे। बट अब हिंदी में छोड़ो, अब इलेवेंथ क्लास के अकॉर्डिंग आपका हम मान के चलेंगे फंक्शंस के अंदर, यस फंक्शंस के अंदर आपने सीखा हुआ कि रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव क्या होता है। रिफ्लेक्सिव में वहां से होता था कि सेल्फ का सेल्फ के साथ, यानी समतुल्य खुद की खुद के साथ कंपैरिजन, ठीक है। सिमेट्रिक में क्या क्या होता था कि अगर ए आर बी का है तो बी आर ए का होना चाहिए, ए आर बी का है तो बी आर ए का होना चाहिए, उस वक्त ए और बी क्या हो जाने चाहिए, बराबर <coughs> हो जाने चाहिए, ठीक है। थर्ड था हमारे पास ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव क्या कहता था कि अगर ए का रिलेशन बी के साथ है, बी का रिलेशन सी के साथ है, तो ए का रिलेशन भी सी के साथ होना चाहिए। अगर हमारे पास ए का आपके हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट माना जाएगा, P D F notes में देखते ही आपका हो जाएगा, ठीक है। अब आप एक हेडिंग डालो, प्रोडक्ट ऑफ टेंसर्स बोलो या वेक्टर बोल दो आप एक बार। अब आप हेडिंग डालो product of product of vectors, प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स मतलब अब हमें इन वेक्टर्स का प्रोडक्ट करना है। प्रोडक्ट का मतलब समझते हो ना, मल्टीप्लाई करना है, है ना भाई, मल्टीप्लाई करना है। अब आप एमएससी कर रहे हो, यहाँ से अपना स्टैंडर्ड चेंज हो जाता है। सिंपल मैं बोलूँ क्या क्या हो सकता है, प्लस माइनस गुणा और भाग, ऐसे ही होता है ना। इसको हम क्या बोल देते हैं भाई, ऐड किया। इसको हमने क्या बोल देते हैं, सबस्ट्रैक्शन, घटाया। इसको हमने क्या बोल देते हैं, मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई किया। इसको हमने क्या बोल देते हैं, भाग किया। ऐसे ही बोलते हैं ना कि ये हमारे पास जोड़ा, ये घटाया, ये गुणा किया और ये भाग किया। तो ये बात तो रहती है लगभग लगभग हमारे पास ट्वेल्थ क्लास तक ही रहती है। फिर बीएससी एमएससी में आपका स्टैंडर्ड बदल जाता है। बीएससी एमएससी में आके आपका स्टैंडर्ड बदल जाता है। बीएससी में आपको ऐसी छोटी बातें कोई नहीं बताता है, शायद ही आप अगर किसी टीचर्स ने आप डिफरेंस बताया हो तो आप बहुत लकी स्टूडेंट्स हो, नहीं बताया हो तो अब आपको मौका मिल रहा है इस चीज़ को सीखने के लिए। अब हम मान के चलेंगे नॉर्मल लेवल तक हम ऐसे बात करेंगे भाई ये प्लस माइनस से मल्टीप्लाई और डिवीजन होता है। अब यहाँ आके हमारे पास एमएससी में क्या होगा, इसको हम सम बोलेंगे, इसको हम क्या बोलेंगे, सम बोलेंगे, इसको हम डिफरेंस बोलेंगे। देखो फर्क कुछ नहीं है, बस बोलने का एक वो बदल गया, लेवल बदल गया। ऐसे लगता है ना भाई हम एमएससी कर रहे हैं तो थोड़ा स्टैंडर्ड बढ़ गया। मल्ट, और मल्टीप्लाई को आप बोलो क्रॉस नहीं लिखोगे, डॉट लिखोगे, और मल्टीप्लाई नहीं इसको प्रोडक्ट बोलोगे, मल्टीप्लाई नहीं से प्रोडक्ट बोलोगे, इसको भाग नहीं बोलेंगे, इसको ऐसे लिखेंगे। या तो हम ऐसे बोल देते कि ए भाग बी, जैसे ए में हमने बी का भाग दिया, ये लिखने का स्टाइल बदल देते हैं, तिरछा करके लिखो बोलो ऑब्लिक टाइप में, और इसको आप क्वोशेंट बोलो, इसको आप क्वोशेंट बोलो, ठीक है। तो जब आपने अलजेब्रा पढ़ा होगा स्टार्टिंग में ही हमारे पास क्वोशेंट ग्रुप नाम आता है, विभाग ग्रुप हिंदी में बोला जाता था। ये है कुछ नहीं, ये भाग मल्टीप्लाई ये वाले हैं। तो इसमें कोई देखो ऐड है, सम वगैरह आप सीखते रहते हो, सब है वो डिफरेंस है, और मल्टीप्लाई वो प्रोडक्ट है, डिवीजन है वो क्वोशेंट है। तो इन चारों को देखने का ही सिंबल और एक तजुर्बा बदल दिया है, कुछ भी नहीं, ठीक है। तो ये आप समझ के चलिए, नॉर्मल सी बात है, ये थोड़ा सा अपने आप में अपने आप को वीआईपी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है। तो इन्होंने भी ऐसे नहीं बोला कि भाई मल्टीप्लाई है वेक्टर का, क्या बोल दिया भाई प्रोडक्ट ऑफ अ वेक्टर है। तो हमें करना क्या है, करना मल्टीप्लाई है, बस इसको लिखने का तरीका बदल दिया, तो हम भी अपना लिखने का तरीका बदल देंगे। अब देखो प्रोडक्ट ऑफ ए वेक्टर्स है। अब आप जानते हैं वेक्टर्स कितने प्रकार के होते हैं। अब ये मान मत समझ लेना कि ये अलजेब्रा वाला वेक्टर है, आपको पता है ये वेक्टर है हमारे पास यहाँ टेंसर का काम कर रहा है, है ना भाई, टेंसर का काम कर रहा है। तो वेक्टर हमारे पास कौन कौन से टेंसर हैं, एक तो कॉन्ट्रावेरिएंट है, एक तो हमारे पास क्या है, कॉन्ट्रा वेरिएंट है, दूसरा हमारे पास क्या है, कोवेरिएंट है, दूसरा हमारे पास क्या है, कोवेरिएंट है, तीसरा हमारे पास इनवेरिएंट है। और इनवेरिएंट का मतलब होता है नो चेंज, इसलिए हम इसको नहीं लेंगे क्योंकि वो चेंज तो होता नहीं है, ऐसा कैसा वापस आ जाता है। अब हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। देखो प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स करना है, ध्यान से देखिए, प्रोडक्ट करना है या मैं बोलूं प्रोडक्ट कीजिए या मैं आपको बोलूं आप मल्टीप्लाई कीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप इसका मल्टीप्लाई करो। अब मल्टीप्लाई करने के लिए कम से कम दो तो चाहिए ना, तो कम से कम हमारे पास जैसे ऐसे आ गया कि ए बार पी आ गया, ये del x bar P upon del x bar Q, देखो एक के ही बार लगेगा, नीचे सिंपल क्यू है तो एक क्यू, एक तो ये हो गया, एक इसके लिए दूसरा और चाहिए, वो हमने मान लिया ए की बार आई, तो हमने डेल एक्स की बार आई अपॉन डेल एक्स की जे और ए की पावर जे। अब हम इन दोनों का क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों का हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट करेंगे। तो एक तरीका तो ये है कि आप कॉन्ट्रा वेरिएंट में दो कॉन्ट्रा वेरिएंट को आप प्रोडक्ट कीजिए, ठीक है। फिर ऐसा कैसा कोवेरिएंट में आ जाइए, कॉन्ट्रा वेरिएंट में ऊपर चले गए, कोवेरिएंट में आप इसे नीचे ले आइए। अब तीसरा देखो, यहाँ एक संभावना ऐसी बनती है कि आप एक तो कॉन्ट्रा वेरिएंट ले लो और दूसरे का आप कोवेरिएंट ले लो, दूसरे का आप कोवेरिएंट ले लो, है ना भाई। अरे भाई दो कॉन्ट्रा वेरिएंट हैं, मतलब एक बार मैं कॉन्ट्रा वेरिएंट को प्लस दिखाना चाहूंगा और को कॉन्ट्रा वेरिएंट को मान लो ऐसे बोल दिया, चलो दो कॉन्ट्रा हैं, एक बार तो हमने कर लिया कॉन्ट्रा इंटू कॉन्ट्रा, क्या करना है भाई अपने को, प्रोडक्ट करना है। एक बार हमने कर लिया कोवेरिएंट इंटू कोवेरिएंट, एक बार ऐसे भी तो हो सकता है को contravariant इंटू कोवेरिएंट। तो हमारे पास यहाँ जो इनको प्रोडक्ट करने का लेवल है वो मैक्सिमम थ्री टाइप से होगा। या तो आप आपस में दो कॉन्ट्रा वेरिएंट लीजिए, भाई मल्टीप्लाई करना है तो हमें तीसरा देवो तो एक अलग इश्यू है, पर कम से कम मल्टीप्लाई करने के लिए हमें दो टेंसर तो चाहिए ही चाहिए। तो दोनों टेंसर हमारे पास कॉन्ट्रा वेरिएंट हो सकते हैं, दोनों टेंसर हमारे पास कोवेरिएंट हो सकते हैं, या तीसरी संभावना बन सकती है कि मल्टीप्लाई करने के लिए एक कॉन्ट्रा और एक कोवेरिएंट भी पॉसिबल है, ठीक है। तो सबसे पहले ही पहले हेडिंग डालेंगे प्रोडक्ट ऑफ, देखो ध्यान से, सबसे पहले ही पहले हम हेडिंग डालेंगे product of two contravariant vector, yes two contravariant vector, two contravariant vector. दूसरी हेडिंग क्या जाएगी, product of two covariant vector. और तीसरी हेडिंग क्या जाएगी, product of one contravariant and one covariant. अरे भाई product of two contravariant vector, product of two covariant vector, product of one contra and one covariant vector. और है कुछ नहीं, मल्टीप्लाई ही है।
ध्यान से देखिए, है कुछ नहीं, मल्टीप्लाई करना है बस, लेवल में स्टैंडर्ड लैंग्वेज बोल रहे हैं, आप प्रोडक्ट कीजिए बोलो तो हर किसी के एक बार समझना आए, ऐसे लगे इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं, प्रोडक्ट पता नहीं क्या ही है, अरे कुछ नहीं। वैसे इस प्रोडक्ट का मतलब प्रोडक्ट होता है ना, जिसे किसी उत्पादन को बोलते हैं कि ये आप क्रिएट करके लाए, ये ये आपके प्रोडक्ट हैं, है ना, वो प्रोडक्ट अलग है, अपना मैथ का प्रोडक्ट है। इस प्रकार से माना जाएगा कि कम से कम दो क्वांटिटीज चाहिए या दो हमारे पास ऐसी मात्रा होनी चाहिए जिसका हम मल्टीप्लाई कर सकें। ठीक है, तो चलो हमें क्या करना है, सबसे पहले ही पहले हेडिंग है product of a two contravariant vector. ठीक है भाई, सिंपल सी बात है, अभी अभी लिखा था मैंने, उसी चीज को हम स्टैंडर्ड लैंग्वेज में लिख देंगे। जैसे एक कॉन्ट्रावेरिएंट तो ये आ गया ए बार पी, ठीक है, तो मैंने बोल दिया डेल एक्स की बार पी और नीचे जैसे सिंपल बोल दिया क्यू इंटू ए की पावर क्यू। अब हमें दूसरा कोवेरिएंट चाहिए, तो हमने बोल दिया कि देखो ए बार और इसको आई मान लो एक बार, और इसको हमने बोल दिया del x bar I upon del x bar, इसको सिंपल जे छोड़ दिया और इसकी ए की पावर जे छोड़ दिया। ठीक है, ध्यान देना, आप इस साइड में बार लगाओ तो दूसरे वाले के भी साइड में बार लगा लेना, रूल्स तो फिक्स तो नहीं है, इसको आप इधर भी ला सकते हो, आपस में आड़ा टेढ़ा भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। मतलब आपने आपने इस चीज़ को ऐसे लिख लिया कि ए जे तो रख लिया इधर, इसको भेज दिया इधर, तो ये कितना हो गया डेल एक्स की जे अपॉन डेल एक्स की आई इंटू ए की बार आई। इस चीज़ को आप ऐसे भी लिख सकते हो। तो यहाँ भी आप दोनों मल्टीप्लाई कर सकते हो, पर आपसे रूल्स है, रिक्वेस्ट नहीं, इसके अंदर रूल्स है कि आप सेम क्वांटिटीज वन साइड रखिए। जैसे यहाँ आपने बार लगाया तो देखो दो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस एस है, दूसरी फ्रेम ऑफ रेफरेंस एस बार है, तो मल्टीप्लाई होगा तो इस साइड में फ्रेम ऑफ रेफरेंस एस आएगी और इस साइड में भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस एस आएगी। राइट साइड में एस बार आएगी तो एस बार आएगी। जैसे देखो यहाँ ए या ए बार लिया है, चलो ऐसे समझ लो, यहाँ एस बार लिया है, ए बार है तो ए बार है, सिंपल ए है तो सिंपल ए। ऐसे नहीं लिख सकते कि इस साइड में बार ले लिया, इस साइड में जे, इस साइड में बार ले लिया, इस साइड में जे। बाद में आप इसको ट्रांसफर करके इधर से उधर ला सकते हो, जैसे मैं इसको रिप्लेस करके उधर लाया, वो एक अलग इश्यू है। बट मल्टीप्लाई करते वक्त आप दोनों की स्टेप्स ही एक समान रखिएगा, मतलब हमें फ्रेम ऑफ रेफरेंस का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, क्योंकि कॉन्ट्रावेरिएंट क्या कहता है, एक रिलेशन से दूसरे रिलेशन में रिलेटिव है, और अगर ये रिलेटिव है तो हमें इसकी लैंग्वेज में लिख के दिखाना पड़ेगा कि रिलेटिव टू कोऑर्डिनेट सिस्टम, मतलब इन दोनों को देख के मेरे नाम रिलेटिव टू कोऑर्डिनेट सिस्टम हमें डेफिनेशन में कहीं ना कहीं लिखना पड़ेगा, अदरवाइज आप उल्टा सुल्टा मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो आप इसका उल्टा सुल्टा मल्टीप्लाई ना करो कि इधर से ए बार का कर दिया, इधर से ए जे का कर दिया, इसलिए हमें इसकी डेफिनेशंस के अंदर, यस हम इसका स्टैंडर्ड लैंग्वेज का डेफिनेशंस बना रहे हैं, तो हम ये वर्ड से जरूर काम में लेंगे कि दोनों कोऑर्डिनेट सिस्टम से एक दूसरे से रिलेटिव हैं, ताकि आप ये गलती ना दोहराए। ठीक है, तो चलो अब इसका मल्टीप्लाई कर दो, देखो ध्यान से, अब इसका आप मल्टीप्लाई कर दो ए बार पी और ए बार आई।
ठीक है, इधर इसका मल्टीप्लाई कर दो, del x bar P del x की क्यू, इधर मल्टीप्लाई कर दो डेल एक्स की बार आई और डेल एक्स की जे, इधर मल्टीप्लाई कर दो ए की क्यू और ए की जे, ए की क्यू और ए की जे। अब देखो आप लिख सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, बट थोड़ा सा दिखने में अजीब सा लग रहा है। ये ए बार पी आई लग रहे हैं, ये पी आई लग रहा है, ये क्यू जे लग रहा है। क्या आप इनको ऐसे चेंज कर सकते हो क्या? देखो ध्यान से देखिए कि अगर ये ए बार पी है तो मैं पी ही रहने दूं, अगर ये ए बार पी है तो मैं पी ही रहने दूं। सोचिए एक बार इस बात को, ये पी है, ये मैंने पी लगा लिया। अब जैसे मान लो मैंने मेरी मर्जी से यहाँ आई लगाया तो ए के ऊपर भी क्या लगाना होगा, आई लगाना होगा। ठीक है, जैसे यहाँ मैंने क्यू लगाया तो यहाँ क्या लगाना होगा, क्यू। जैसे मेरी मर्जी से यहाँ मैंने जे लगाया तो यहाँ अपने को क्या लगाना होगा, जे लगाना होगा। अब आप मल्टीप्लाई करके देखिए, A bar P into A bar Q, ठीक है, del x bar P upon del x की आई, डेल एक्स की bar Q upon del x की जे, इंटू ए की पावर आई, ए की पावर जे। पहले वाले में इसमें कोई फर्क नहीं है, एक ही बात है, आप अपनी मर्जी से बिल्कुल ऐसा लिख सकते हैं। मैंने पहले लिखा, आप वो भी लिख सकते हैं, और ये लिख रहा हूं ये भी आप ही लिख सकते हैं। वैसे मैं सोचना ये हमने सेम बुक का नकल किया, बस ये थोड़ा सा उद्देश्य ऐसे हो गया कि याद रखने में एक सरलता से ही हो जाएगी। कौन सी सरलता भाई, ए बार पी क्यू, देखो पी क्यू पी क्यू, नीचे आई जे ऊपर आई जे, है ना। पहले वाले में थोड़ा सा उल्टा था, पहले में P I Q J Q I P J में कंफ्यूज हो सकते थे, मे बी पॉसिबल अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया तो। अब सही लग रहा है, देखो पी क्यू ऊपर, देखो बार बार पी क्यू तो बार बार P Q, simple I J तो सिंपल हमारे पास है आई जे, सिंपल हमारे पास क्या आ गया आई जे। तो ये हमारे पास हमने माना एक कॉन्ट्रावेरिएंट ये है, दूसरा कॉन्ट्रावेरिएंट ये है, तो इन दोनों का प्रोडक्ट हमारे पास है ये होगा। डेफिनेशन तो हमारे पास यही है, डेफिनेशन तो हमारे पास ही यही है। ठीक है भाई, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, लेवल बदला है कुछ नहीं बदला, लिखने का देखने का तजुर्बा बदल गया है, है ना। तो यही चीज़ हमारे पास यहाँ साथ साथ ही चलती है। नहीं होता उम्र के साथ साथ ही आपका देखने का और सोचने का वो बदल जाता है, मेंटल मेंटेबिलिटी है, अपनी मानसिक सोचें, ठीक उसी प्रकार इनका भी लिखने का एक तरीका बदल जाता है, ताकि एक अगर इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास का बच्चा एमएससी की बुक उठा के देखे तो उसको लगे कि हाँ ये कुछ अलग सा ही चीज़ मैटर है। ठीक है भाई, बस यही है डेफिनेशन, यही है कि माना कि एक कॉन्ट्रावेरिएंट ये है, दूसरा कॉन्ट्रावेरिएंट ये है, तब इन दोनों का मल्टीप्लाई ये होगा। पर संभावना इस बात की बनती है कि आपने इसको मल्टीप्लाई, इसको ऐसे लिख लिया A bar J del x की J del x bar Q into A bar Q. आपने देखो आप इस चीज को इधर ला सकते हैं तो ऐसे लिख सकते हैं। अब आप इन दोनों को भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं और इन दोनों को मल्टीप्लाई करते वक्त ऐसे बोल दोगे ए बार पी और ए बार जे, और इसी प्रकार ये आ जाएगा del x bar P upon del x की आई डेल एक्स की J upon del x bar Q into A, A की आई और ए बार क्यू।
संभावना ये बनती है कि आप एक ऐसा लिख दो दूसरा ऐसा लिख दो, तो होगा क्या, यहां से फ्रेम ऑफ रेफरेंस ये एस बार के लिए, ये सिंपल एस के लिए, तो दोनों प्रोडक्ट नहीं होंगे। इसके लिए हमें एक वर्ड्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा रिलेटिव टू कोऑर्डिनेट सिस्टम, ताकि हम ऐसा ना कर पाए। ठीक है, बाद में चलो आप कैसे भी कर सकते हो बाद में। अब आप इस देखो, अब की बार इसमें और इसमें फर्क है कि नहीं। अगर आप यहाँ ए जे चाहेंगे तो ए जे आपके यहाँ नीचे आएगा, तो वो एक अलग कहानी बन जाएगी, इसलिए ऐसा हमारा प्रोडक्ट करना गलत होगा। ठीक है, इसको ऐसा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बट फ्रेम ऑफ रेफरेंस एक जैसा रखना पड़ेगा। हाँ, उल्टा कर सकते हैं, इसको भी चेंज कर लो भाई। इसको अगर आपने ऐसे लिख दिया ए की आई, तो ये कितना चला जाएगा, डेल एक्स की आई अपॉन डेल एक्स की बार पी और इंटू ए बार पी, है ना भाई। इसको इधर ले। अब आप देखो सेम सेम ए टेंसर एक जैसा है और यहाँ ए बार टेंसर एक जैसा है। अब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हो, इन दोनों का रिजल्ट यही आएगा, फर्क ये रहेगा ये एक साइड में आ जाएंगे तो ये दोनों इधर आ जाएंगे, del x I del x J del x bar P del x bar Q बन के, बाकी कोई इसमें चेंज नहीं होगा। इसलिए आप इसके आड़े टेढ़े मल्टीप्लाई ना कर दो तो आपको एक शब्द से बांध के छोड़ दिया जाएगा कि आप इस चीज का विशेष रूप से ख्याल रखिएगा। तो एग्जाम में अगर हमें पूछे डिफाइन प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स, हालांकि आपको देगा define product of two contravariant vector या टू कोवेरिएंट वेक्टर या वन कॉन्ट्रा और वन कोवेरिएंट, और नहीं भी देगा तो भी आपको इसकी डेफिनेशन से वो स्टैंडर्ड लैंग्वेज में आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या बोलेंगे, लेट द कंपोनेंट्स ऑफ, देखो यहां से बोलेंगे हमें let the components of, let the components of two contravariant vector, let the components of two contravariant vector, two contravariant vector. हमने माना कि हमारे पास दो कॉन्ट्रावेरिएंट कंपोनेंट हैं रिलेटिव टू कोऑर्डिनेट सिस्टम्स, इस शब्द को लिख दो ताकि आप एक कुछ रूल्स के अंदर बंध जाओ। तो let the components of two contravariant vector relative to coordinate system, इस शब्द को जरूर लिखिएगा, relative to coordinate system, relative to coordinate system. हमने एक दूसरे को क्या बांध दिया, एक रिलेशंस के अंदर ले आए, जो कोऑर्डिनेट सिस्टम्स का रिलेशंस था कि एस बार फ्रेम एक जगह रखिए और एक बार एस बार फ्रेम एक जगह रखिए, और दिखा दीजिएगा। जैसे एक जगह बांध दिया एक्स की पावर आई और जे को आप आई मान लो, जैसे कोऑर्डिनेट सिस्टम्स एक्स की पावर आई, इन दोनों में कोई भी एक नाम ले लो, चाहे तो एक्स की पावर आई का बता दो, बी ए की पावर आई, बी ए की पावर आई एंड ए की पावर जे, ए की पावर जे। मतलब ये जो एक्स की पावर आई है ये ए की पावर आई और ए की पावर जे से एक अजीब से रिलेशन में बंध गई है। Similarly and relative to, and relative to and relative to, एक तो जैसे हमने आई ले लिया तो वो बता दिया ए की बार आई के लिए आ गया, जे के लिए ले, ले गया। अब आप यहां से पी ले लीजिएगा, तो रिलेटिव टू एक्स की बार पी और बी, देखो आई तो बता दिया ए और जे को इस साइड में, पी बार किसको बता देंगे, बार वाले सिस्टम को, A bar P and A bar Q, ठीक है, A bar P, A bar P and A bar Q and A bar Q. अब आप इसका बदल दीजिएगा, जैसे मैं यहाँ कुछ भी लिख सकता हूँ, पी की जगह जैसे बुक्स में एम का प्रयोग किया गया है वो इसलिए है कि एम की जगह एक बार आप पी रखोगे पी के रिलेटिव में, एक बार आप क्यू रखोगे क्यू के रिलेटिव में। ठीक इसी प्रकार आई की जगह वो लिख लिख तो आई रहा है, बट यहाँ आई को बदल के के कर देना चाहिए, के की जगह एक बार आई जे के साथ रिलेशन में और एक बार के जे के साथ ही रिलेशन में। बट मैं आपको सलाह दे रहा हूँ आप आई का आई ही छोड़ देना और पी का पी ही छोड़ देना। अगर आप यहाँ पी लिखते हो तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ क्यू लिखते हो तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ आप क्यू भी लिख सकते हो, पी भी लिख सकते हो, या तीसरा सिंबल बदल के आप एम भी छोड़ सकते हो। केवल इतना ही बताना चाह रहा है ये कि ये एक दूसरे के साथ एक रिलेशन में है, इसको आपको बांध के रखना है, इसको हमें बांध के रखना है। किस प्रकार से बोल दिया कि let the components of two contravariant vector relative to coordinate systems, इसे मत भूल जाना बस, रिलेटिव टू कोऑर्डिनेट सिस्टम्स, अक्स की पावर आई, एक बार बोल दिया अक्स की पावर आई, ए की पावर आई और ए की पावर जे को लेके आ रही है। और ये जो बार वाला सिस्टम कहने का मतलब सिंपल सिंपल जो वेरिएबल की आई है वो सिंपल टेंसर लेके आ रही है, और बार का जो वेरिएबल है वो बार के टेंसर्स लेके आ रहा है, जो बार के टेंसर से लेके आ रहा है। देन बाई डेफिनेशन ऑफ, ठीक है भाई, तो अभी आप दोनों लिख के सीधा इसका मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो लैंग्वेज में बोलेगा then by covariant, then by contravariant, then by contravariant law. अब क्या कहता है कॉन्ट्रावेरिएंट लॉ हमारे पास है, एक तो ये ऐसा कैसा लिखूंगा मैं ए बार पी, अब तो मैं इसे ऐसा कैसा लिखूंगा, एक तो A bar P, A bar P, तो ये कितना आ जाएगा del x bar P upon, अब मैंने यहां सिंपल I लिया है तो आप यहां लोगे ए की power I, equations one, and एक ये ले लो ऐसा कैसा, एंड एक ये ले लो हमारे पास है A bar Q and A bar Q, तो ये आ जाएगी डेल एक्स की बार क्यू अपॉन में डेल एक्स की जे, डेल एक्स की जे और इनटू में ए की पावर जे, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ गया equations number two. Then from equation से अब इनका मल्टीप्लाई करके ये रिजल्ट लिख दो, फ्रॉम इक्वेशंस वन एंड टू, या डायरेक्ट लिख दो देन, देन अब आप इसका मल्टीप्लाई करो, इस साइड में क्या है ए बार पी, इस साइड में क्या है ए बार क्यू, इस साइड में क्या है भाई A bar Q is equal to, देखो ये आ गया A bar P A bar Q is equal to, पहले ये लिख लो डेल एक्स की बार पी, पहले आप ये लिख लो डेल एक्स की बार पी अपॉन डेल एक्स की आई, ये आई है भाई, ठीक है। फिर आप लिख लो डेल एक्स की बार क्यू इंटू डेल एक्स की जे इंटू डेल एक्स की जे इंटू में ए की आई ए की जे इंटू में ए की आई और ए की इंटू में ए की आई और ए की जे, ठीक है, ये लिख दिया। और यही हमारे पास क्या आ गया, इसका आंसर आ गया। इसी को बोलते हैं प्रोडक्ट ऑफ ए वेक्टर्स। आप चाहो तो इसको बदल के उल्टा भी लिख सकते हो, ए आई ए जे इधर रख रख सकते हो। देखो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, बिल्कुल भी रटने की जरूरत नहीं है। A I A J is equal to A I A J is equal to, इनको इधर ले जाइए तो ये डेल एक्स की आई अपॉन डेल एक्स की आई अपॉन डेल एक्स की बार पी आ जाएगा, और ये आ जाएगा डेल एक्स की जे अपॉन डेल एक्स की बार क्यू आ जाएगा, और इनटू में ए बार पी और ए बार क्यू आ जाएगा, ठीक है। आप चाहो तो इनको पलट सकते हो, इनको इधर लेके आ गए, पर देखो सिमिलरिटी नहीं टूटी है। कैसे, P का P के साथ, I का I के साथ, Q का Q के साथ, J का J के साथ, तो मल्टीप्लाई किया तो देखो बार P Q bar P Q bar P Q bar P Q, simple I J तो एक ही आई जे, उल्टा कर लो I J I J bar P Q bar P Q bar P Q bar P Q, ठीक है। ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। अब देखो इस शब्द का हमें क्या फायदा मिलेगा, रिलेटिव टू कोऑर्डिनेट सिस्टम को, रिलेटिव टू कोऑर्डिनेट सिस्टम का क्या फायदा मिलेगा, दोनों एक जैसे हैं तो आप ए बार की जगह सी लिख सकते हो क्या, क्या आप इसे ऐसे कर सकते हो C bar P Q is equal to, ठीक है भाई, दोनों हमारे पास एक जैसे हैं तो हम इसे लिख सकते हैं सी बार पी क्यू, ये सेम रहेगा। डेल एक्स की बार पी अपॉन डेल एक्स की आई और डेल एक्स की बार क्यू अपॉन डेल एक्स की जे, और ए और ए है तो सिंपल ए आई लिख सकते हो क्या, सिंपल सी ऊपर आई जे, या उसको उल्टा कर लो, ए और ए को हमने क्या लिख दिया, सी लिख दिया, तो ये सी आई जे आ गया। ये ऐसा कैसा डेल एक्स की आई डेल एक्स की बार पी डेल एक्स की जे डेल एक्स की बार क्यू, और ए बार ए बार है तो C bar A P Q, C bar A P Q. तो मतलब मैं अगर ऐसे बोलूं कि प्रोडक्ट ऑफ टू कॉन्ट्रावेरिएंट क्या होता है, तो आप इसको या तो सी बार पी क्यू से डिनोट कर सकते हो या आप सी ऑफ ए आई जे से डिनोट कर सकते हो। ध्यान से समझ लेना भाई। अगर आपको कहीं सिंबल अब दिखाई दे गया सी बार पी क्यू या सी आई जे, दोनों में एक भी सिंबल ऐसे दिख गया तो समझ लेना दो मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ऊपर मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो product of two contravariant vector, नीचे आई जे आई जे आ जाएंगे तो product of a two covariant vector, और ऊपर नीचे होगा तो co one contravariant and one covariant vector, ठीक है। इसको हम जो product of two contravariant vector, इसका दूसरा नाम है आउटर प्रोडक्ट भी कहते हैं। इसे एक बार ये नाम भी लिख लीजिएगा, इसे आउटर प्रोडक्ट भी कहते हैं। आउटर प्रोडक्ट मतलब बाहर से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये सब आउटर प्रोडक्ट ही है। इसको अपनी मर्जी से माना, मल्टीप्लाई किया, इसको मर्जी से माना और मल्टीप्लाई किया, ठीक है। तो ये हमारे पास डेफिनेशन है, यही हमारे पास प्रोडक्ट ऑफ टू contravariant कहलाता है, या आप इसको भी बोल सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप देख सकते हैं दोनों हमारे पास फॉर्मूले हैं वो एक जैसे हैं कि product of two contravariant vectors वाले, ठीक है। तो एक डेफिनेशन तो ये हमारे पास ये हो गई product of two contravariant vector. अब इसे बदल दीजिएगा, product of two covariant vector. तो आपने देखा कि कॉन्ट्रा और को तो एक जैसे ही, एक बार एक ऊपर आ जाता है और एक बार एक ही नीचे आ जाता है। तो अब आप लगाइए सेकंड डेफिनेशन। सेकंड डेफिनेशन का मतलब product of two covariant vector. तो कोवेरिएंट के लिए आप क्या करेंगे, ध्यान दोगे वेरिएबल्स चेंज नहीं होंगे, ठीक है भाई। इन वेरिएबल्स चेंज को मत कर देना। अगर एग्जामिनर को ऐसे दिख गया, मैं फिर एक बार बता देता हूं, अगर ऐसे दिख गया डेल एक्स बार आई और पी क्यू, तो समझ लेना पूरे के पूरे दस नंबर भी वो आपके गायब कर सकता है, भले ही आप पूरा का पूरा क्वेश्चन आगे सही ही क्यों ना लिख दो, क्योंकि यही बेसिक नॉलेज है। तो बताइए कॉन्ट्रावेरिएंट में तो ये ऊपर चले गए, कोवेरिएंट में कहाँ आ जाएगा, इसके नीचे। तो आई ऊपर उतारे, नीचे उतारो इसे, इस जे को भी आप नीचे उतारिए कोवेरिएंट के लिए। एंड रिलेटिव टू, इसके साथ छेड़छाड़ मत करना, ये वेरिएबल्स हैं, इस पी को नीचे उतारिए और इस क्यू को आप नीचे उतारिए। Okay, then by covariant law, then by covariant law क्या कहता है, उतारो नीचे। अब देखो इसे नीचे उतार दिया और इसे भी नीचे उतारो, समझना इस चीज को। अब यहां उल्टा हो जाएगा। अब इसे ए बार पी को नीचे उतारा है ना, देखिए ध्यान से, ए बार पी को नीचे उतारा तो इसे नीचे उतारिए। ओके, अब ये इसके नीचे है तो ये इसके ऊपर ऐसे लगा दीजिएगा। यहां आके थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, यस, यहां आके थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि ए बार पी को नीचे उतार दिया तो इसके वेरिएबल्स को भी हमने नीचे उतार दिया है। अगर मैंने पहले वाले में नहीं बताया होगा तो आप वहां भी ध्यान रखना, ये उल्टा हो गया है। इसी प्रकार ए बार क्यू को यहां हमने नीचे उतारा तो यहां भी आप इसे नीचे उतारिए ए बार क्यू को, ये जे लगा दीजिए, सिंपल, ये सिंपल है, इस जे को नीचे उतार के लगाना, इस जे को आप नीचे उतार के लगाना, ठीक है भाई। तो नीचे उतारते वक्त इस चीज का ध्यान रखना, ए बार पी नीचे की ओर है तो ये बार पी नीचे की ओर आ जाएगा, अगर ऊपर की ओर होता, ये पी कॉन्ट्रावेरिएंट में ऊपर की ओर होता तो ये ऊपर की ओर आ जाता। बस इतना सही फर्क है दोनों में। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, ये ए बार पी है, ये ए बार क्यू है, तो ये हो जाएगा हमारे पास डेल एक्स की आई और del x bar P, del x bar P, ये हो जाएगा डेल एक्स की जे ये हो जाएगा हमारे पास डेल एक्स की जे और ये बार क्यू, और यहाँ हमने इनको नीचे उतार दिया आई और जे को, यहाँ हमने आई और जे को नीचे उतार दिया, ठीक है। करके देख लो चाहिए, bar P Q bar P Q bar P Q bar P Q, I J I J I J I J, उल्टा कर लो ए आई ए जे, उल्टा कर लो इसे ए आई ए जे, तो ये क्या हो जाएगा डेल एक्स की बार पी डेल एक्स की बार क्यू, डेल एक्स की बार पी डेल एक्स की बार क्यू, और ये आ जाएगा डेल एक्स की आई और डेल एक्स की जे, डेल एक्स की आई और डेल एक्स की जे, और ये ए बार पी और ए बार क्यू, ए बार पी और ए बार क्यू। मतलब अगर आप एक बार ऐसे अजीब सी स्थिति में देखेंगे तो ये del x bar P del x bar Q del x I del x J contra पूरा का पूरा को वेरिएंट है वो कॉन्ट्रा वेरिएंट में फंसता हुआ नजर आ रहा है। तो अब आप इन दोनों को मिक्स कर लीजिएगा, ये सी बार पी क्यू हमारे पास उतर के आ जाएंगे नीचे, ठीक है भाई, ये सी बार पी क्यू आ जाएंगे हमारे पास उतर के नीचे आ जाएंगे। यहाँ से भी हमारे पास सी आई जे नीचे आ जाएगा, तो ये बार पी, ये बार क्यू, ये आई और ये जे, या उधर से उतार दीजिए, इससे हमारे पास कोई कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ये सी बार पी क्यू लीजिए, तो ये बार पी क्यू ऊपर आ जाएगा और बार पी क्यू नीचे आ जाएगा। ये अक्स की आई है और ये अक्स की जे है, ठीक है भाई। तो ये हमारे पास एक covariant vector हो गया। तो अब आप शायद समझ गए होंगे कि जैसे आप कॉन्ट्रा वेरिएंट से ऊपर से नीचे की उतारेंगे तो ये अंदर वाले वेरिएबल्स चेंज, हाँ ऊपर देखो पी ऊपर ही रहेगा, आई ऊपर ही रहेगा, बट ये आपस में इंटरचेंज हो जाएंगे। पहले ऐसे था, अंश हर में था या नोमिनेटर डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर नोमिनेटर के अंदर, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया product of two covariant vector, product of two covariant vector. तो इसका रिलेशन हमारे पास इस प्रकार से है, ठीक है। ये भी अपने आप में एक आउटर प्रोडक्ट कहलाता है, ठीक है। अब तीसरा हमारे पास क्या आ जाएगा, एक कॉन्ट्रा वेरिएंट और दूसरा कोवेरिएंट। अब ये तीसरी हेडिंग इंपॉर्टेंट है, तो आप लगाइए नंबर थ्री के ऊपर। अब हमें करना है प्रोडक्ट ऑफ एक कॉन्ट्रा ले लीजिएगा, one contravariant vector, one contravariant and दूसरा क्या ले लोगे, वन कोवेरिएंट वेक्टर। दूसरा हम क्या ले लेंगे, वन covariant vector, ठीक है भाई। ये भी अपने आप में एक आउटर प्रोडक्ट है, यस, ये भी अपने आप में एक आउटर प्रोडक्ट है। तो अब की बार हमें क्या करना है, एक कॉन्ट्रा और एक कोवेरिएंट लेके चलना है, इसमें फंस मत जाना। तो हम लिखेंगे let the components of one contravariant, पहले वाले में यहां कर लिया होगा ना आपने, देखो कोवेरिएंट वाले डेफिनेशन में या कोवेरिएंट कर लेना। अब हमें क्या लेना है, let the components of a one contravariant vector and one covariant vector and one covariant लिखोगे भाई, one covariant vector, one covariant vector relative to coordinate system. देखो एक को तो रहने दो ऊपर और दूसरे को देखो ये तो हो गया वन कॉन्ट्रावेरिएंट और ये हो गया वन कोवेरिएंट, इसको नीचे उतार दिया, मतलब एक ऊपर है और एक नीचे है। एंड रिलेटिव टू एक्स की बार एम, एम तो ऊपर ही रहेगा, एक बार तो ये ऊपर ले लीजिएगा ए बार पी और एक बार इसे नीचे ले लीजिएगा। Then by contra and covariant law, then by contravariant, क्योंकि अब की बार दोनों आ गए ना, contravariant vector and covariant vector, covariant vector, और क्या लगा दोगे रिस्पेक्टिवली, है ना भाई, मतलब क्रमशः है लेंगे, कौन सा पहले लेंगे एक कॉन्ट्रावेरिएंट, तो यहां कॉन्ट्रा लगाइए। कॉन्ट्रा लगाने का मतलब आप ऊपर लेके जाइए पी को और आप ऊपर लेके जाइए। अब की बात देखिए ऊपर आ गया तो ये डेल एक्स की बार पी हमारे पास ऊपर आ जाएगा और नीचे लेके आएंगे तो ये हमारे पास ही नीचे आ जाएगी। तो पहले में तो क्या लग गया, क्रमशः लगाना है तो कॉन्ट्रावेरिएंट, दूसरे में लगाना है कोवेरिएंट, इसे नीचे उतार लो तो ये नीचे आ गया, ठीक है। तो अब की बार क्या फर्क आ गया, एक ऊपर है और एक इसका नीचे है, तो कर दो मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा ए बार पी और ये हो जाएगा ए बार क्यू, तो ये हो जाएगा डेल एक्स की बार पी और ये आ जाएगा डेल एक्स की आई, डेल एक्स की आई, ये ऐसा कैसा डेल एक्स की जे अपॉन डेल एक्स की बार क्यू, ये आ जाएगा हमारे पास ए की आई और ए की जे। ये इसको उल्टा कर लो, ये आ जाएगा ए की पावर आई और ए की पावर जे, ये आ जाएगा ए की आई ए की जे, ये ऊपर जाएगा डेल एक्स की आई बनेगा, ये डेल एक्स की आई बनेगा और ये डेल एक्स बार की पी बनेगा, ये डेल एक्स बार की पी बनेगा और ये ऊपर जाएगा तो डेल एक्स की बार क्यू डेल एक्स की जे, और ये ए बार पी और ए बार क्यू, ए बार पी और ए बार क्यू। कहने का मतलब एक ऊपर है एक नीचे है, एक ऊपर है एक नीचे है। अब आप ध्यान से देखिएगा इस चीज को, क्या मैं इसे सी कर सकता हूं? तो आप सिस्टम की ओर चलिए, जो हमारे यहाँ लिखा गया है रिलेटिव टू कोऑर्डिनेट सिस्टम, तो सिस्टम एक जैसा होना चाहिए तो ही हम इसे सी लिख सकते हैं। तो ध्यान दीजिए सिस्टम ए बार ए बार एक जैसा है या सिस्टम ए और ए एक जैसा है, इसलिए आप इसको सी लिख सकते हैं। अब देखिए एक पी ऊपर है और एक क्यू हमारे पास है नीचे है, एक पी हमारे पास ऊपर है एक क्यू हमारे पास है नीचे है, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास है डेल एक्स की बार पी अपॉन डेल एक्स की आई अपॉन डेल एक्स की आई, और ये ऐसा कैसा एक आई ऊपर है और जे नीचे है, तो ये आई हमारे पास ऊपर आ गया, जे हमारे पास है नीचे आ गया। तो यहाँ देख लीजिए ए सेम सिस्टम है तो ए आई जे लिख दीजिएगा, इसे लिख देंगे डेल एक्स की आई और इसे लिख देंगे डेल एक्स बार की पी, और ये सी बार पी क्यू, तो पी बार चला जाएगा ऊपर और एक क्यू आ जाएगा नीचे। तो आप देख सकते हैं हमारे पास ऊपर और नीचे आ गए, तो हम इसको बोल सकते हैं एक one contravariant and one covariant, और ये आपस में क्या है, प्रोडक्ट है। तो तीनों की डेफिनेशंस हमारे पास ये है कि product of two contravariant vector, product of one contravariant and product of a one contravariant and one covariant tensors बोल दो या वेक्टर्स वगैरह बोल दो। तो इन तीनों की पहचान आपको बहुत अच्छे से होनी चाहिए। हर एक रिजल्ट्स आप बगैर देखे एग्जाम में निकाल लो, ऐसा आपकी क्षमता होनी चाहिए। और देखो रटने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। जैसे क्यों नहीं रटेंगे, पहले मैं बोलता हूं कि टू contravariant vector बताइए, टू contravariant vector का प्रोडक्ट बताइए। लिखना मत, एक बार वैसे ही समझा रहा हूं कि दो contravariant का प्रोडक्ट बताइए। तो आप एक सिंबल लेंगे, जैसे मान लो मैंने बोल दिया सी बार, सी बार बोल दिया तो पक्का पता है यहां डेल एक्स की बार लगेगा और डेल एक्स की बार लगेगा, यहां सिंपल डेल एक्स लगेगा, यहां सिंपल डेल एक्स लगेगा और यहां मैंने सी लगा लिया अपनी मर्जी से। अगर मैंने बोल दिया कि टू contravariant नहीं, अब की बार टू कोवेरिएंट लेके चलेंगे, आप बताइए भाई उनका प्रोडक्ट हमें करना है, तो टू contravariant देखो कोवेरिएंट में क्या आ जाएगा कि बार के लिए नीचे आ जाएंगे, तो अब की बार ये डेल एक्स की बार नीचे आ जाएगा और ये डेल एक्स की बार नीचे आ जाएगा, ठीक है, या उल्टा कर लीजिएगा, इस चीज से हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे मान लो यहां आपने सिंपल रख लिया contravariant के अंदर, यहां आपने सिंपल रख लिया तो आप इसके सिंपल रखेंगे, आप इसे सिंपल रखेंगे और यहां बार आ जाएगा, ठीक है। और अगर आपने कोवेरिएंट में ये सिंपल रख लिया तो ये ऊपर की ओर आ जाएगा। बस ये बहुत ध्यान में रखने वाली बात है, डेल एक्स बार और डेल एक्स बार और नीचे डेल एक्स और नीचे डेल एक्स और इंटू सी बार और इंटू में सी बार। अब आपको कहीं भी रटने की जरूरत नहीं है, अब आपकी मर्जी। जैसे मान लो मैंने के और एल और एम लगा दिया, समझिए इस बात को, एल और एम लगा दिया तो ये एल ये एम, ये एल ये एम, यहां भी मैंने एल एम लगा दिया तो ध्यान से कहां लगेंगे, बार के, बार लगाओ ना, तो बार के एल बार के एम। यहां देखिए आपने सिंपल सी के क्या लगा दिया है, एल एम लगा दिया है। यहां देखिए आपने सिंपल सी के, ध्यान से देखिएगा, सिंपल सी के एल एम लगाया है तो ये एल एम, सिंपल सी के आपने एल एम लगाया है तो सिंपल सी के आपके एल एम।
सिंपल सी के आपके एल एम। पक्की बात है ना, किसी भी प्रकार की दिक्कतें नहीं होनी चाहिए। अब यहां आपकी मर्जी, आप आई जे लगाइए, पी क्यू लगाइए, के एल कुछ भी लगाइए, इन दोनों से एक बार हटके लगा लीजिए। आगे चल के मिक्सिंग भी लगेंगे, वो बताएंगे, वो मिक्स टेंसर्स के अंदर आएगा। जैसे मान लो मैंने आई जे लगा लिए तो ये लो जी आई जे, आई जे लगा लिए तो ये लो जी आई जे। ध्यान से इसके कहाँ लगाएंगे, नीचे, इसके कहाँ लगाएंगे, नीचे। कॉन्ट्रा वेरिएंट, कोवेरिएंट नहीं है ना, गलती मत कर देना भाई, कोवेरिएंट है। क्या लगा लिया, आई जे नीचे लगेंगे। क्या लगा लिया, आई जे ऊपर लगेंगे, आई और जे मैच करके दे सकते हो। सी बार के आई जे लगे हैं तो बार वाले के आई और जे लगना चाहिए। एक कॉन्ट्रा लो एक कोवेरिएंट लो तो आप ऐसे लिख देना, एक ऊपर आ जाएगा एक नीचे आ जाएगा, एक नीचे आ जाएगा एक ऊपर आ जाएगा। तो ये तीनों की हमारे पास मिक्सिंग से क्या है, डेफिनेशन से। और अगर आप इसकी प्रैक्टिस अच्छे से नहीं करोगे तो यही आपके बुरी तरह से फंसे सकते हैं। तो आप देख के बोल सकते हो ऊपर की ओर है दो है, टू कॉन्ट्रावेरिएंट का प्रोडक्ट है, नीचे की ओर है दो है तो टू covariant vector है। ऐसे सिचुएशन है एक ऊपर एक नीचे तो आप बोल सकते हैं product of one contravariant and one covariant tensors बोलिए या वेक्टर्स बोलिए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आज के लेक्चर्स में इतना ही काफी है। अब आगे हम चले के पढ़ेंगे फिर से कॉन्ट्रावेरिएंट कोवेरिएंट सेकंड ऑर्डर और हायर ऑर्डर के लिए। ये हमने इससे पीछे वाले लेक्चर्स के अंदर हम फर्स्ट ऑर्डर के लिए पढ़ चुके हैं, अब हम नेक्स्ट लेक्चर्स में सेकंड ऑर्डर और हायर ऑर्डर वगैरह के लिए सीखने वाले हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर्स में छोटी छोटी डेफिनेशन थी, वैसे बहुत ही ईजी है अगर आप देखोगे, बट यकीन मानिए अगर प्रैक्टिस नहीं किया तो आप इसमें इतनी बुरी तरह से फंसोगे कि आप खुद ही एग्जाम में सोच लेंगे कि हाँ नंबर तो अपने नहीं मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये बातें बहुत ध्यान में रखनी है। वेरिएबल के ऊपर ही पावर आएगी, अब ये बार बदलता है, नीचे आता है कि ऊपर आता है, वो एक अलग सिचुएशन है, पर इसके हमेशा छोटे छोटे सिंबल आप ऊपर ही लगाइएगा, ठीक है। तो ये था आज हमारे पास लेक्चर से। अब हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर नंबर सिक्स के अंदर और उसमें पढ़ेंगे सेकेंड ऑर्डर के कॉन्ट्रावेरिएंट कोवेरिएंट और हायर ऑर्डर के कॉन्ट्रावेरिएंट कोवेरिएंट और उससे रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स, थ्योरम्स जो भी अपने हाथ लगेगा करेंगे, ठीक है।